Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में जो हम क्लास टेंथ के Computer Application के Sample Paper को डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि आपका जो है बहुत ही जल्द Computer Application का पेपर होने वाला है। दो चार दिन के बाद ही सीबीएसई का क्लास टेंथ का Computer Application का पेपर होने वाला है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए जो है मैं एक Sample Paper का वीडियो बना दे रहा हूँ, जिससे कि आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिल सके कि किस तरीके से जो है आपको इस पेपर को अटैम्प्ट करना है। जो आपका क्वेश्चन पेपर आएगा सीबीएसई का, उसको किस तरीके से आपको अटैम्प्ट करना है, किस तरीके के उसमें क्वेश्चंस आएँगे। तो यहाँ पे इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, जिससे कि जो है आपके काफ़ी सारे डाउट क्लियर हो जाएँगे और आपको क्लैरिटी मिल सकेगी कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन पेपर को अटैम्प्ट करना है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा वो 25 मार्क्स का होगा। ये चीज़ आपको ऑलरेडी पता है, 25 मार्क्स का जो है आपका प्रैक्टिकल ऑलरेडी हो चुका है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें क्वेश्चन पेपर की, तो ये तीन सेक्शन में डिवाइडेड होगा, ए बी सी, और सारे ही सेक्शन आपके कंपलसरी हैं, कोई भी सेक्शन आपको छोड़ना नहीं है। सेक्शन ए की अगर हम बात करें तो इसमें चार क्वेश्चन मिलेंगे जो कि आपके शॉर्ट टाइप के होंगे और हर एक क्वेश्चन जो है वो आपका दो नंबर का होगा। इसके अलावा सेक्शन वन में जो है वो आपको एक क्वेश्चन में जो है इंटरनल चॉइस भी दी जाएगी। सेक्शन बी की अगर हम बात करें तो सेक्शन बी में तीन क्वेश्चन होंगे जो कि लॉन्ग आंसर टाइप के होंगे और यहाँ पर हर एक क्वेश्चन जो है वो आपका थ्री मार्क्स का होगा और यहाँ पे भी आपको एक क्वेश्चन में चॉइस देखने को मिलेगी। सेक्शन सी की अगर हम बात करें तो दो क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे जो कि आपके लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होंगे और ये जो क्वेश्चन होंगे वो आपके चार नंबर के होंगे, मतलब हर एक क्वेश्चन जो है वो चार नंबर का आपका होगा। तो ये जो है फॉर्मेट आपका क्वेश्चन पेपर का रहने वाला है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सेक्शन ए की। तो सेक्शन ए की अगर हम बात करें तो सेक्शन ए के फर्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है write suitable code to embed audio and video in a web page. मतलब कि सिंपल सी बात है कि जो वेब पेज होता है उस पर ऑडियो और वीडियो को अगर आपको एम्बेड करना है तो कोड क्या रहेगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये आपके सामने आंसर है। देखिए यहाँ पे आप लोगों को लग रहा होगा कि सर ने जो है आंसर को डिस्प्ले कर दिया है, तो यहाँ पे इस चीज़ से कंफ्यूज मत होना कि मैं आंसर डिस्प्ले कर रहा हूँ। यहाँ पे जो जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ उस चीज़ को समझना, मतलब कि कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश आपको करनी है जिससे कि आपको क्लैरिटी मिल सके। ऑलरेडी जो है वीडियो काफ़ी लेट बन रहा है, ये मुझे पता है ये वीडियो मुझे काफ़ी पहले बना देना चाहिए, बट मुझे जो है टाइम नहीं मिल पा रहा था, तो इसीलिए मैंने सोचा कि एग्जाम से पहले मैं आपके लिए वीडियो बना दूँ जिससे कि आप लोगों के जो भी डाउट है वो क्लियर हो सकें। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि ऑडियो और वीडियो को एम्बेड करने की, तो देखिए मैंने जो है आपको ऑडियो और वीडियो को इंसर्ट करना बताया था कि किस तरीके से जो है आप ऑडियो वीडियो को अपने वेब पेज पे इंसर्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ मैं क्लियर कर दे रहा हूँ, जिन बच्चों को भी नहीं पता है कि किस तरीके से तैयारी करनी है, या हो सकता है कुछ बच्चे ऐसे हों जिन्होंने जो है क्लास टेंथ के Computer Application की तैयारी नहीं की हो, तो उनके लिए मैं यहाँ पे स्पेशली मेंशन कर रहा हूँ कि आप लोग जो है मेरी Playlist को देख लीजिएगा। सारी चीज़ें जो है मैंने Playlist में आपको एक्सप्लेन की हुई हैं कि क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो आपके सिलेबस की हैं और सारे टॉपिक जो हैं वो बहुत डिटेल में मैंने एक्सप्लेन किए हुए हैं।
अगर आप जो है उस Playlist को देख लेंगे तो आपका एक भी नंबर का क्वेश्चन नहीं कटेगा, बहुत आराम से आप कर लेंगे। देखिए बहुत लिमिटेड सिलेबस है, बहुत आराम से आप इसको कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे देखिए आपको बता दे रहा हूँ किस तरीके से उस Playlist को वॉच कर देते हैं, उसके बाद में हम यहाँ पे आगे कंटिन्यू करेंगे, जिससे कि वो बच्चे तैयारी कर सकें जिनकी तैयारी नहीं हुई है। क्योंकि यहाँ पे जो आपके पास में दो तीन दिन का ही टाइम है, तो अगर आप सारे वीडियोस को वॉच कर लेते हैं तो आराम से जो आप क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पे बता दे रहा हूँ आपको Playlist किस तरीके से मिलेगी। देखिए आपको जो है यूट्यूब पे चले जाना है और यूट्यूब पे जाके सर्च करना है Tejpal Maurya. Tejpal Maurya सर्च कर लेना आप, मेरा नाम है ये, सर्च कर लेना। ये जो है आप मोबाइल फ़ोन पे भी सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए मैं डेस्कटॉप वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, आप जो है सेम काम मोबाइल फ़ोन पे कर सकते हैं। मोबाइल फ़ोन पे यूट्यूब के एप्लीकेशन को ओपन कीजिएगा और उसमें जाकर सर्च कर लेना Tejpal Maurya. सर्च करने के बाद में यहाँ पे देखिए इस तरीके से मेरे चैनल का आइकन आ जाएगा, ये मेरा चैनल है। तो आपको जो है यहाँ पे मेरे आइकन पे क्लिक कर देना है, मतलब कि जो Tejpal Maurya लिखा हुआ आ रहा है वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, चैनल के नेम पे बेसिकली क्लिक कर देना है। तो इसके बाद में देखिए यहाँ पे जो है आपको ऑप्शन मिलेगा Playlist का, तो Playlist वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। और क्लिक करने के बाद में देखिए यहाँ पे जो है class 10th की Computer Application for Term 2, इस तरीके से जो है अब वो आपको Playlist मिल जाएगी। इस Playlist में देखिए 16 वीडियोज़ हैं, मतलब कि 16 वीडियोज़ हैं। तो इन 16 वीडियोज़ को अगर आप वॉच कर लेते हैं तो जो आपका कोई भी क्वेश्चन Term 2 एग्जाम में नहीं बचेगा। बहुत आराम से जो आप क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि सारी चीज़ें यहाँ पे मैंने डिटेल में एक्सप्लेन की हुई है। तो यहाँ पे देखिए रिकमेंड कर रहा हूँ कि इस Playlist को जरूर वॉच कर लेना, जिससे कि जो है आपको एग्जाम में कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो चलिए अब बात कर लेते हैं Sample Paper की। देखिए यहाँ पे जो Playlist है इसका लिंक जो है मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो हम बात कर रहे थे यहाँ पे इस क्वेश्चन की कि क्वेश्चन नंबर 1 जो है इसमें बोला गया है कि ऑडियो और वीडियो को अगर वेब पेज पे इंसर्ट करना है तो कोड क्या रहेगा। तो देखिए ऑडियो वीडियो को इंसर्ट करने के लिए आप लिखेंगे वीडियो कंट्रोल और उसके बाद में लिखेंगे सोर्स एस आर सी, then आप देंगे यहाँ पे उस फाइल का नेम जिसको कि आप लिंक करना चाहते हैं। तो जो भी वीडियो फाइल का नेम होगा वो यहाँ पे दे देंगे। अगर आपको पेपर में वीडियो फाइल का नेम दे रखा है तो उस फाइल का नाम यहाँ पे लिख देंगे, अगर नहीं दे रखा है तो आप जो है इस तरीके से ही video file dot M P four लिख सकते हैं। और अगर हम बात करें ऑडियो फाइल को एम्बेड करने की, तो देखिए जहाँ पे आपने वीडियो लिखा है उस जगह पे सिर्फ ऑडियो आ जाएगा, बाकी की सारी चीज़ जो है वो सेम ही रहेंगी। तो इस तरीके से सिंपल सा आंसर है इस क्वेश्चन का। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। Playlist में जो है मैंने इसको डिटेल में समझाया है कि किस तरीके से जो है आपको ऑडियो वीडियो को एम्बेड करना होता है। यहाँ पे मैंने आपको बता दिया कि अगर इस टाइप का क्वेश्चन मिलता है तो किस तरीके से आपको करना है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। तो क्वेश्चन नंबर 2 में देखिए बोला गया है what do you understand by term U R L, how it is different from email address. एक क्वेश्चन तो ये है और इसी क्वेश्चन में देखिए आपको चॉइस दे रखी है। चॉइस में दे रखा है what do you understand by news group, how it is different from blog. तो आप जो है यहाँ पे कोई सा भी क्वेश्चन अटैम्प्ट कर सकते हैं, दोनों ही क्वेश्चन में चॉइस है। तो सबसे पहले बात करते हैं पहले वाले पार्ट की कि आपका यूआरएल क्या होता है और ये जो है ईमेल से किस तरीके से डिफरेंट होता है। तो यूआरएल की अगर हम बात करें तो यूआरएल की फुल फॉर्म होती है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, मतलब कि ये एक तरीके का वेब एड्रेस होता है, या फिर आप सिंपल टर्म में कह सकते हैं कि जो भी वेबसाइट होती है उसका जो आपका एड्रेस होता है उसी को हम बोलते हैं यूआरएल।
और अगर हम बात करें ईमेल की, तो ईमेल जो है वो एक एड्रेस होता है जो कि आपको ईमेल अकाउंट के लिए मिलता है। और ईमेल में एक चीज़ खास रहती है कि जो ईमेल एड्रेस होता है वहाँ पे एट द रेट का साइन रहता है। और अगर हम बात करें यूआरएल की, तो यूआरएल में आपको ये कभी भी देखने को नहीं मिलेगा, मतलब कि जो एट द रेट का साइन है वो यूआरएल में कभी भी देखने को आपको नहीं मिलेगा। यूआरएल में होता क्या है, डब्ल्यू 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 रहता है। यूआरएल में जो है वो आपका ट्रिपल डब्ल्यू रहता है, और जो ट्रिपल डब्ल्यू है ये आपको कभी भी ईमेल एड्रेस में देखने को नहीं मिलेगा। तो यही डिफरेंस होता है आपका वेब एड्रेस और ईमेल एड्रेस में, दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की, जिसमें कि पूछा गया है what do you understand by news group. तो न्यूज़ ग्रुप की अगर हम बात करें तो न्यूज़ ग्रुप क्या है, इंटरनेट बेस्ड डिस्कशन ग्रुप है। मतलब कि एक तरीके का डिस्कशन ग्रुप है जिसमें कि पर्टिकुलर टॉपिक पर डिस्कशन होता है, जैसे कि साइबर सेफ्टी हो गया, पाइथन हो गया, या फिर कोई और टॉपिक हो सकता है उससे रिलेटेड डिस्कशन हो सकता है। तो एक तरीके के जैसे आपके व्हाट्सएप ग्रुप होते हैं पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड, जैसे फैमिली ग्रुप्स होते हैं, फ्रेंड्स ग्रुप्स होते हैं, तो उसी तरीके से इंटरनेट पे वेब बेस्ड क्या होते हैं, न्यूज़ ग्रुप्स होते हैं, जहाँ पे कि आप पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में डिस्कशन कर सकते हैं। और अगर हम बात करें ब्लॉग की, तो ब्लॉग क्या होती है, एक तरीके की वेबसाइट होती है जहाँ पे कि कोई इंडिविजुअल जो है अपने इंटरेस्ट की चीज़ें लिख के पोस्ट करता है। तो ब्लॉग जो है वो थोड़ी अलग चीज़ हो गई, क्योंकि यहाँ पे जो ब्लॉग होता है वो इंडिविजुअल पर्सन जो है वो ओन करता है, मतलब कि कोई इंडिविजुअल पर्सन जो है वो ब्लॉग पे कंट्रोल रखता है, जबकि डिस्कशन ग्रुप जो होता है वहाँ पे कोई भी जो है डिस्कशन कर सकता है। तो ये डिफरेंस होता है आपका न्यूज़ ग्रुप और ब्लॉग में। I hope आप लोग को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका what is hyperlink, give the name and syntax for the H T M L tag which is use for creating hyperlink. मतलब कि यहाँ पे हाइपरलिंक पूछा है कि क्या होता है, और साथ ही में आपसे सिंटैक्स पूछा गया है कि अगर आपको हाइपरलिंक क्रिएट करना है तो उसके लिए सिंटैक्स क्या रहेगा। तो हाइपरलिंक की अगर हम बात करें तो हाइपरलिंक क्या होता है, एक तरीके का ऐसा लिंक होता है जिसकी हेल्प से आप क्या करते हैं, एक पेज को दूसरे पेज से कनेक्ट करते हैं, मतलब कि ज्वाइन करते हैं। एक पेज के दो सेक्शन को भी कर सकते हैं आप कनेक्ट, या फिर एक पेज को दूसरे पेज से भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो यही काम होता है हाइपर लिंक का। अब अगर हम बात करें जो हाइपर लिंक क्रिएट होता है वो कौन से टैग की हेल्प से होता है, तो ये क्रिएट होता है एंकर टैग की हेल्प से, जिसको कि नॉर्मली हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं। इस तरीके से आप लिखते हैं तो ये एंकर टैग होता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये सिंटैक्स लिखा हुआ है कि हाइपरलिंक कैसे लगाएंगे, आप लिखेंगे ए, उसके बाद में आप लगाएंगे हर्ब एट्रीब्यूट, और उसके बाद में जिस एड्रेस को भी लिंक करना है वो यहाँ पे दे देंगे। देन इसके बाद में यहाँ पे टेक्स्ट रहते हैं, जिन टेक्स्ट पे भी आप चाहते हैं लिंक लगाना कि इन टेक्स्ट पे जैसे क्लिक करा जाए तो ये पेज ओपन हो जाए, तो वो टेक्स्ट यहाँ पर आ जाएंगे और उसके बाद में जो एंकर टैग है वो आपका क्लोज हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है वो आपका हाइपरलिंक क्रिएट होता है। तो I hope आप लोग को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में बोला गया है रोहित जो है वो क्या है, एक स्टूडेंट है क्लास टेंथ का, और वो चाहता है रिप्रेजेंट करना टेबल वेब पेज पे, लेकिन उसे जो है टेबल टैग के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है। तो यहाँ पे जो है आपको टेबल टैग का रोल बताना है और बताना है कि किस तरीके से जो है वो टेबल को जनरेट कर सकता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें इसके आंसर की, तो आंसर देखिए किस तरीके से होगा।
आपका आंसर इस तरीके से रहेगा, आप जो है यहाँ पर टेबल टैग लिखेंगे और उसके बाद में देखिए कोई भी कोड यहाँ पर लिख देंगे। अगर आपको क्वेश्चन पेपर में दे रखा है कि क्या टेबल क्रिएट करनी है तब तो आप उसके अकॉर्डिंग लिखेंगे, और अगर नहीं दे रखी है तो आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी टेबल का कोड यहाँ पे इस तरीके से लिख देंगे। टेबल क्रिएट करना सभी को आता होगा, जिन बच्चों ने मेरी वीडियोस देख रखी होंगी उन सभी को पता होगा कि टेबल किस तरीके से क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे सिंपल सा प्रोसेस है, टेबल टैग लगाते हैं, उसके बाद में टी आर लिखते हैं। टी आर से क्या होता है, जो रो होती है वो क्रिएट होती है और उसके बाद में टीडी लगा करके आप डेटा डाल देते हैं। तो इस तरीके से जितने भी कॉलम आपको फॉर्म करने होते हैं उतने कॉलम को फॉर्म करने के बाद में जो रो होती है उसको हम टी आर टैग की हेल्प से क्लोज कर देते हैं। फिर दोबारा से नेक्स्ट रो को स्टार्ट करने के लिए टी आर टैग का यूज़ करते हैं और फिर डेटा डालते हैं, देन अगेन जो हम उस रो को क्लोज कर देते हैं। तो ये प्रोसेस आपको रिपीट करना होता है। तो I hope आप लोग को ये क्वेश्चन भी समझ में आ चुका होगा। अगर देखिए यहाँ पे कोई भी कंफ्यूजन रह रहा होगा तो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, बार बार मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ कि जो मेरी Playlist है उसको ज़रूर देख लेना, सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पे बेसिकली जो वीडियो बना रहा हूँ वो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि क्वेश्चन पेपर किस तरीके का आता है, उसमें क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं और उनको जो है किस तरीके से अटैम्प्ट करना होता है। तो यहाँ पर देखिए Playlist को ज़रूर देख लेना, जिससे कि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएँ। अब बात करते हैं सेक्शन बी की। तो सेक्शन बी में पहला क्वेश्चन है define internet and write its two uses in our daily life, how it is different from the W W W. मतलब कि वर्ल्ड वाइड वेब से किस तरीके से इंटरनेट डिफरेंट होता है। तो यहाँ पे दो यूज़ बताने हैं जो कि आप डेली लाइफ में इंटरनेट के करते हैं। तो बात करते हैं इसके आंसर की। तो देखिए इंटरनेट की अगर हम बात करें तो इंटरनेट है क्या, एक ऐसा नेटवर्क है जो कि पूरा वर्ल्ड वाइड आपका फैला हुआ है, या फिर आप कह सकते हैं एक नेटवर्क है इंटरकनेक्टेड नेटवर्क का, मतलब कि नेटवर्क का ही एक नेटवर्क है जो कि पूरे वर्ल्ड में फैला हुआ है। और इसकी हेल्प से आप क्या करते हैं, फास्ट और इजी वे में कम्युनिकेशन कर पाते हैं, या फिर आप कह सकते हैं सिंपल वे में इंफॉर्मेशन को एक्सेस कर पाते हैं। और ये यूज़ करता है T C P I P protocol. और अगर हम बात करें डेली लाइफ में दो यूजेस की, तो इंटरनेट को जो हम यूज़ करते हैं एजुकेशन वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए, जैसे कि खान अकेडमी है, अन अकेडमी है, अलग-अलग टाइप की जो वेबसाइट्स होती हैं, या यूट्यूब की अगर हम बात करें, यूट्यूब से भी आप एजुकेशन लेते हैं, तो डिफरेंट टाइप की वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए जो हम इंटरनेट का यूज़ करते हैं। इसके अलावा इंटरनेट का यूज़ करते हैं हम ईमेल को सेंड करने के लिए। इसके अलावा अगर आप चाहें तो यहाँ पर लिख सकते हैं ट्रांजैक्शन के लिए भी हम इंटरनेट का यूज़ करते हैं, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन या फिर ऑनलाइन बैंकिंग भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो ये तो बात हो गई इंटरनेट क्या होता है और इसके डेली लाइफ में क्या यूज़ होते हैं। अब यहाँ पे बोला गया है कि किस तरीके से ये डब्ल्यू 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 से डिफरेंट है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो डब्ल्यू डब्ल्यू का मतलब होता है वर्ल्ड वाइड वेब। और ये देखिए है क्या, एक तरीके से अगर हम कहें वर्ल्ड वाइड वेब जो है वो इंटरनेट की ही एक सर्विस है, मतलब कि इंटरनेट एक ब्रॉड टर्म है और जो वर्ल्ड वाइड वेब है वो इंटरनेट की ही एक सर्विस है। तो वर्ल्ड वाइड वेब में होता क्या है, जितना भी जो कंटेंट है ऑनलाइन वो सारा का सारा क्या रहता है आपका ऑर्गेनाइज वे में अवेलेबल रहता है। जैसे कि आप लोगों ने हर एक वेबसाइट के आगे देखा हुआ लिखा हुआ वहाँ पे लिखा रहता है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, मतलब कि वर्ल्ड वाइड वेब से जो है वो आपको एक्सेस होकर मिल रहा है कॉन्टेंट। तो सारा जो कॉन्टेंट होता है वो ऑर्गेनाइज वे में रहता है। तो ये डिफरेंस होता है इंटरनेट में और डब्ल्यू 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 में। I hope आप लोगों को समझ में आ चुका होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है what is e learning, explain any two merits of e learning.
मतलब कि सिंपली इसमें पूछा गया है कि ई लर्निंग क्या होती है और ई लर्निंग के दो आपको जो है एडवांटेज बताने हैं कि ई लर्निंग की क्या मेरिट्स होती हैं। तो यहाँ पे इसके आंसर की बात कर लेते हैं। देखिए ई लर्निंग की अगर हम बात करें तो ई लर्निंग का सिंपल सा मतलब है एक ऐसी लर्निंग जो कि आप इलेक्ट्रॉनिक रिसोर्सेज की हेल्प से गेन करते हैं। मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस का यूज़ करके इंटरनेट की हेल्प से जो लर्निंग आप गेन करते हैं उसे ही हम बोलते हैं ई लर्निंग। I hope आप लोगों को इतनी चीज़ समझ में आ गई होगी। ई लर्निंग को आप लोगों ने दो साल में काफ़ी अच्छे से समझ लिया होगा। देखिए आप लोगों की जो ऑनलाइन क्लासेस चली थी तो वो क्या थी, आपकी एक तरह की ई लर्निंग थी। जो भी आप ऑनलाइन लर्निंग करते हैं इंटरनेट की हेल्प से वो सब आपका आ जाता है ई लर्निंग में। तो सिंपल टर्म में मैंने आपको बता दिया है। और अगर हम बात करें इसके मेरिट्स की तो देखिए बहुत सारे मेरिट्स हैं ई लर्निंग के, बहुत सारे एडवांटेज हैं। इसकी हेल्प से क्या कर सकते हैं, टीचर्स जो हैं वो पढ़ाने के लिए टेक्नोलॉजी का यूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ स्टूडेंट भी जो है वो क्या कर सकते हैं, ई लर्निंग की हेल्प से लर्न कर सकते हैं घर पे बैठे बैठे। मतलब कि कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है, पैसे भी बचते हैं और इसकी हेल्प से जो है आप घर बैठे बैठे पढ़ाई कर सकते हैं। अच्छी अच्छी वेबसाइट से जो है वो आप ई लर्निंग कर सकते हैं। तो ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो इस क्वेश्चन में बोला गया है a web browser is different from web server, explain any two differences in web browser and web server with suitable example. तो एक क्वेश्चन तो ये हो गया। इसके अलावा देखिए यहाँ पे चॉइस में क्वेश्चन दे रखा है, explain any two differences between three G and four G. तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको ये दे रखा है कि थ्री जी और फोर जी में डिफरेंस क्या होता है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पहले वाले पार्ट की कि वेब ब्राउजर और जो वेब सर्वर है उनमें डिफरेंस क्या होता है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो वेब ब्राउज़र क्या है, एक तरीके का सॉफ्टवेयर है, मतलब कि एक ऐसा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से आप क्या करते हैं, इंटरनेट को ब्राउज करते हैं। जो वेब पेजेस होते हैं उनको आप एक्सेस करते हैं वेब ब्राउज़र की हेल्प से। देखिए जो आपका गूगल क्रोम है, मोजिला फायरफॉक्स है, एप्पल सफारी हो गया, इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया या एज ब्राउज़र हो गया, ये सब क्या है आपके वेब ब्राउज़र हैं। तो जो भी चीज़ हम इंटरनेट से एक्सेस करते हैं वो वेब ब्राउज़र की हेल्प से ही करते हैं। तो वेब ब्राउज़र करता क्या है, रिक्वेस्ट सेंड करता है वेब सर्वर को। अब वेब सर्वर देखिए क्या होते हैं, वेब सर्वर ऐसे कंप्यूटर्स को बोलते हैं जहाँ पे कि जो वेबसाइट का कंटेंट होता है वो स्टोर किया हुआ होता है, तो उस कंप्यूटर को बोला जाता है वेब सर्वर। तो जो वेब ब्राउज़र होता है वो क्या करता है, हमारी रिक्वेस्ट को लेके जाता है किस तक, वेब सर्वर तक। जो भी कंप्यूटर है जहाँ पे भी है जो वेबसाइट का डेटा है वहाँ तक रिक्वेस्ट लेके कौन जाएगा, वेब ब्राउज़र। मतलब कि वेब ब्राउज़र के थ्रू रिक्वेस्ट जाती है और वहाँ से जो सर्वर होता है वो आपके कंटेंट को प्रोवाइड करता है। तो इस तरीके से आपका वर्क करता है और यही डिफरेंस होता है वेब ब्राउज़र और वेब सर्वर में। वेब ब्राउज़र एक एप्लीकेशन है जिसको कि हम इंटरनेट एक्सेस करने के लिए यूज़ करते हैं और वेब सर्वर जो है वो एक कंप्यूटर है, मतलब कि एक ऐसा कंप्यूटर जिसपे कि वेबसाइट का डेटा स्टोर किया हुआ है। तो I hope आप लोग को इतनी चीज़ क्लियर हो गई होगी कि वेब ब्राउज़र क्या होता है और वेब सर्वर क्या होता है। बात कर लेते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की, मतलब कि जो सेकंड वाला पार्ट था और करके उस क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया था थ्री जी और फोर जी में डिफरेंस क्या होता है। तो थ्री जी और फोर जी में जो मेन डिफरेंस होता है वो स्पीड का होता है। देखिए थ्री जी की अगर हम बात करें तो थ्री जी का मतलब होता है थर्ड जनरेशन टेक्नोलॉजी, मतलब कि ये जो है आपकी third generation wireless telecommunication technology है और अगर हम बात करें फोर जी की, तो फोर जी का मतलब है ये fourth generation broadband cellular network technology है और ये थ्री जी से ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी है। अगर हम बात करें थ्री जी की स्पीड की, तो इसमें जो डाउनलोड स्पीड आपको मिलती है वो twenty one M B P S तक की मिलती है। लेकिन फोर जी की अगर हम बात करें तो फोर जी में जो आपको डाउनलोड स्पीड मिलती है वो वन जी बी पी एस तक की मिल सकती है। तो यही डिफरेंस होता है मेनली आपका three G and four G में। ये डिफरेंस भी मैंने आपको पढ़ा रखे हैं ऑलरेडी। ये देखिए मैंने आपको शायद सेकंड या थर्ड चैप्टर में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कराया कि थ्री जी क्या होता है, फोर जी क्या होता है, और इसके अलावा बहुत सारी मोबाइल टेक्नोलॉजी जो है वो मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। तो इसीलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि जो Playlist है उसको अच्छे से वॉच कर लीजिएगा, कोई भी क्वेश्चन जो है वो आपका नहीं बचेगा। तो I hope आप लोग को क्वेश्चन भी समझ में आ चुका होगा। अब बात करते हैं सेक्शन सी की। तो सेक्शन सी में पहला क्वेश्चन है आपका केस स्टडी बेस्ड, तो यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको बोला गया है कि केस स्टडी है जिसको कि आपको अच्छे से स्टडी करना है, और यहाँ पे इस पे बेस्ड जो है वो आपको पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं और इन फाइव क्वेश्चंस में से जो है आपको कोई भी फोर अटैम्प्ट करने हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें मार्क्स की, तो हर एक क्वेश्चन का एक नंबर यहाँ पे आपको मिलेगा। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं क्या क्वेश्चन है। तो देखिए क्वेश्चन स्टार्ट होता है आपका यहाँ से। इसमें बोला गया है मिस्टर हरीश जो है वो एक अकाउंटेंट है और वो IT firm में जो है वर्क करते हैं, लेकिन पेंडेमिक की वजह से वो जो है घर से वर्क कर रहे हैं, मतलब कि वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं। अब देखिए इस काम को करने के लिए, मतलब कि वर्क फ्रॉम होम करने के लिए उन्होंने क्या करा है, एक ऑनलाइन ऑफिस सेटअप किया है अपने घर पे। अब उन्होंने क्या क्या परचेज करा है, एक लैपटॉप परचेज कर लिया, एक वेब कैमरा परचेज कर लिया और जो भी एसेसरीज थी वो परचेज कर ली हैं। Now he has start working from home and performs his various duties online. मतलब कि उसने सारा सेटअप तैयार कर लिया है, उसके बाद में उसने ऑनलाइन वर्क करना स्टार्ट कर दिया है, तो जो भी ड्यूटीज़ हैं वो ऑनलाइन वो करता है। तो इस पे भी सब क्वेश्चंस आपको दे रखे हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है डिस्कस कर लेते हैं। देखिए पहले क्वेश्चन में बोला गया है mister Harish want to hold an online meeting with the company's client, मतलब कि उनको जो है एक ऑनलाइन मीटिंग होल्ड करनी है कंपनी के क्लाइंट्स के साथ में। अब यहाँ पे पूछा गया है अभी बताओ आप कौन सी वेब सर्विस का यूज़ उसे करना चाहिए। तो सिंपल सी बात है, इसके लिए क्या करेगा, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का वो यूज़ करेगा, जैसे कि जूम है, स्काइप है। जूम का यूज़ आप लोगों ने खूब करा होगा पैंडेमिक में। तो ये जो है आपके वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एप्लीकेशन है। तो सिंपली यहाँ पे जो है उसे किसी भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एप्लीकेशन को यूज़ करना पड़ेगा इस काम को करने के लिए। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। तो क्वेश्चन नंबर टू की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर टू में बोला गया है mister Pratish send an email to Harish requesting him to prepare a balance sheet, which protocol is involve during this email communication. मतलब कि प्रतीश ने जो है हरीश को ईमेल भेजा है, तो यहाँ पे जो ईमेल भेजा है इसमें पूछा गया है कि कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ होगा। तो देखिए बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा आंसर है, मैंने आप लोगों को बताया था कि आप जब ईमेल सेंड करते हैं तो कौन सा प्रोटोकॉल यूज होता है। आपका प्रोटोकॉल यूज होगा यहाँ पे S M T P. S M T P की फुल फॉर्म होती है सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। और देखिए रिसीव करने के लिए जो प्रोटोकॉल यूज होगा वो होगा आपका पॉप। तो दोनों ही प्रोटोकॉल आएंगे क्योंकि यहाँ पे सेंड भी हो रहा है और रिसीव भी हो रहा है। तो रिसीव करने के लिए जो पॉप प्रोटोकॉल होता है वो आपका यूज होता है। तो दोनों ही प्रोटोकॉल के आपको नाम यहाँ पे लिखने हैं।
बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड की अगर हम बात करें तो इसमें बोला गया है company's financial head need to send some highly security document to mister Harish, he uses an application which support the dash protocol. मतलब कि कंपनी का जो फाइनेंशियल हेड है उसको जो है हरीश को बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव डॉक्यूमेंट भेजना है, तो इसके लिए जो वो एप्लीकेशन यूज़ कर रहा है उसे कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ करना चाहिए। मतलब कि जो एप्लीकेशन भी यूज़ कर रहा है डॉक्यूमेंट को सेंड करने के लिए, तो यहाँ पे कौन सा प्रोटोकॉल होना चाहिए, मतलब कौन सा प्रोटोकॉल यहाँ पे सपोर्ट करेगा। तो इसकी अगर हम बात करें तो इसका आंसर हो जाएगा एस एस एच, मतलब कि सिक्योर सेल प्रोटोकॉल का यूज़ करेंगे जिससे कि जो डॉक्यूमेंट है वो सिक्योरली हरीश तक पहुँच पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है in order to gather some information on latest accounting trend mister Harish has to do some research, he can do this by locating sites online using a dash. मतलब कि मिस्टर हरीश को जो है लेटेस्ट अकाउंटिंग ट्रेंड्स के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन लेनी है ऑनलाइन, तो वो इस इन्फॉर्मेशन को किस तरीके से गैदर कर सकते हैं। तो इसके लिए सिंपल सी बात है, वो क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पे यूज़ करेंगे सर्च इंजन। मतलब कि जो वेब ब्राउज़र होगा वहाँ पे जो आप सर्च इंजन का यूज़ कर सकते हैं, जैसे गूगल है, बिंग है, इनका आप यूज़ करेंगे। और ऑब्वियस है इनका यूज़ करने के लिए आपको सबसे पहले तो वेब ब्राउज़र को ओपन करना पड़ेगा। तो इस तरीके से ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Joseph the company secretary send an email to mister Harish which contains important company file. What should he do in order to access the files? मतलब कंपनी सेक्रेटरी ने जो है मिस्टर हरीश को एक ईमेल भेजा है जिसमें कि कुछ फाइल्स हैं कंपनी की। अब उन फाइल को एक्सेस करने के लिए मिस्टर हरीश को क्या करना पड़ेगा, तो बहुत सिंपल सी बात है, उनको एक्सेस करने के लिए वो क्या करेगा, उनको डाउनलोड कर लेगा। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा डाउनलोड फाइल। जो भी लिंक दे रखा है उस लिंक पर क्लिक करके उन फाइल्स को डाउनलोड कर लेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में देखिए यहाँ पे जो है आपके सामने इस तरीके से टेबल दे रखी है और आपको बोला गया है कि यहाँ पे कुछ स्पेसिफिकेशन दे रखे हैं जिनको कि ध्यान में रख के आपको इस टेबल को क्रिएट करना है। मतलब इस टेबल को क्रिएट करने के लिए कोड आपको लिखना है। तो बात कर लेते हैं इसका आंसर क्या रहेगा। तो यहाँ पे देखिए पहले स्पेसिफिकेशन पढ़ लेते हैं। स्पेसिफिकेशन में इन्होंने बोला है कि जो टेबल आप क्रिएट करेंगे उसका जो कोड होगा वो प्रॉपर होना चाहिए और यहाँ पे जो हेडिंग रहेगी वो एच टी एम एल टेबल रहेगी। इसके अलावा यहाँ पे देखिए बोला है कि फर्स्ट लेवल की हेडिंग आपको यूज़ करनी है। बैकग्राउंड कलर जो है वो आपका क्या रहेगा, बैकग्राउंड कलर बोला है इन्होंने लाइट सियान, तो ये जो है इन्होंने बैकग्राउंड कलर बताया है। और स्पेसिफिकेशन टू की अगर हम बात करें तो इन्होंने बोला है कि टेबल का जो बॉर्डर आप लगाओगे उसका साइज होना चाहिए वन, और साथ ही साथ यहाँ पे जो हेडर टैग होगा वो रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यूज होना चाहिए। थर्ड स्पेसिफिकेशन में इन्होंने बोला है कि table should exactly contain four rows and four column, मतलब कि टेबल में आपके चार ही कॉलम हो और चार ही रो आपकी होनी चाहिए।
और इसके अलावा यहाँ पे देखिए स्पेसिफिकेशन फोर में बोल रखा है कि रोस्पन एट्रीब्यूट का आपको यूज़ करना है, जहाँ पे भी रिक्वायरमेंट रोस्पन की हो वहाँ रोस्पन का यूज़ करना है। और स्पेसिफिकेशन फाइव में दे रखा है कि जहाँ पे कॉल्सपन की रिक्वायरमेंट हो वहाँ पे कॉल्सपन एट्रीब्यूट का भी यूज़ करना है। देखिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इस तरीके से यहाँ पे रो और कॉलम को मर्ज किया गया है। तो इसी के अकॉर्डिंग जहाँ पे भी आपको रोस्पन की रिक्वायरमेंट है वहाँ रोस्पन यूज़ करेंगे, जहाँ कॉल्सपन की रिक्वायरमेंट है वहाँ कॉल्सपन यूज़ करेंगे। तो बात करते हैं इस क्वेश्चन का कोड क्या रहेगा। तो कोड की अगर हम बात करें तो कोड आपका ये रहेगा। यहाँ पे देखिए सबसे पहले आप एच लिखेंगे, हेड लिखेंगे, हेड क्लोज करेंगे। टाइटल देना चाहें तो टाइटल भी दे सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। अब यहाँ पे देखिए बॉडी लिखेंगे और बॉडी में देखिए बीजी कलर लगा देंगे आप लाइट सैन, क्योंकि वहाँ पे बोला गया था स्पेसिफिकेशन में कि लाइट सैन जो है वो आपको बीजी कलर रखना है। इसके बाद में देखिए यहाँ पे हेडिंग वन लगा दी है, क्योंकि यहाँ पे बोला गया था कि हेडिंग वन यूज़ करनी है और हेडिंग का नाम था एच टी एम एल टेबल, तो यहाँ पे H T M L table लिख दिया है। इसके बाद में देखिए बॉर्डर बोला गया था वन लगाना आपको, तो टेबल बॉर्डर वन लगा दिया है। टेबल टैग लगाया है, उसके अंदर बॉर्डर लगाया है, क्योंकि टेबल टैग की हेल्प से ही हम क्या करते हैं, टेबल को क्रिएट करते हैं। फिर हमने टी आर टैग का यूज़ करा है। टी आर टैग से क्या होता है, जो रो होती है वो फॉर्म होती है। फिर टी एच लगाया है, टी एच से क्या होगा, टेबल के हेडर डिफाइन होंगे। तो टी एच टैग सब में लगा दिए हैं जहाँ जहाँ भी हमारे हेडर हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये सारे जो हैं वो आपके हेडर हैं। तो ये सारे जो हेडर डिफाइन होंगे वो टी एच टैग की हेल्प से होंगे। इसके अलावा देखिए यहाँ पे फिर टी आर टैग को क्लोज करा गया है। फिर then यहाँ पे टी आर टैग को स्टार्ट किया गया है, जिससे कि नेक्स्ट रो में आप शिफ्ट हो सकें। और नेक्स्ट रो में जाने के बाद में डेटा को यहाँ पे टी टैग की हेल्प से डाला गया है। मतलब कि इस वाली रो के लिए यहाँ पे जो है नीचे कोड लिखा गया है। ये कोड आपका यहाँ पे सेकंड वाली रो के लिए हो जाएगा, या फिर हेडर वाली रो को हम इग्नोर कर दें तो ये पहली रो का डेटा हो गया। इसके बाद में सेकंड रो के लिए फिर देखिए यहाँ पे टी आर टैग को क्लोज करने के बाद में टी आर टैग को स्टार्ट किया गया है और सेकंड रो का डेटा यहाँ पे डाला गया है और उसके बाद में रोस्पन यहाँ पे लगाया गया है लास्ट वाले कॉलम में। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं रोस्पन लगाया गया है क्योंकि यहाँ पे जो रो हो रही है वो मर्ज हो रही हैं। आपके देखिए ये रो होती हैं, ये वाली रो होती हैं, दो रो को यहाँ पे मर्ज किया गया है, तो इसीलिए यहाँ पे लगेगा आपका रोस्पन एट्रीब्यूट। तो यहाँ पे देखिए आप देख सकते हैं रोस्पन एट्रीब्यूट लगा दिया गया है। फिर यहाँ पे टी आर टैग को क्लोज करके दोबारा से टी आर टैग को स्टार्ट किया गया है और इस बार देखिए यहाँ पे क्या करा है, सेकंड कॉलम में लगाया गया है कॉल्स वन। कॉल्स वन क्यों लगाया है, देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें सेकंड वाले कॉलम में जो है आपने क्या करा है, कॉलम्स को मर्ज कर दिया है। एक ये कॉलम है और एक ये कॉलम है, दोनों कॉलम को मर्ज कर दिया है, इसीलिए यहाँ पे कॉल्स वन एट्रीब्यूट का यूज़ किया गया है। इसके बाद में टी आर को क्लोज करा गया है, फिर टेबल को क्लोज करा है, फिर बॉडी, फिर एच टी एम एल। तो इस तरीके से ये पूरा कोड आपका हो जाएगा। तो I hope आप लोगों को ये कोड भी समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से जो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो इसी के साथ स्टूडेंट मैंने पूरा Sample Paper आपको एक्सप्लेन कर दिया है, जितने भी यहाँ पे क्वेश्चन थे सारे एक्सप्लेन कर दिए हैं। I hope आप लोगों को सारी चीज़ समझ में आ गई होंगी। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको जो है फ्यूचर में ऐसे ही वीडियो मिलते रहें। तो स्टूडेंट आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.